हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे affle india के बारे में। इस कंपनी के अंदर जो आज हमें पाँच परसेंट से भी ज़्यादा जो तेज़ी देखने को मिली है, उसके पीछे के रीज़न को डिस्कस करेंगे। एंड यहाँ पर आने वाले समय में आप सभी को किस तरीके से यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाले हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और जैसे आपने ये देखा भी होगा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि affle india में आपको मौका मिलेगा, हो सके तो माल आप उठा सकते हैं। और उसके पीछे बहुत से रीज़न थे, मैंने आपको ऐसा क्यों कहा था, देखिए उसके पीछे का लॉजिक आपको मैं पहले बताता हूँ। affle india का आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो इसमें आपको एक बढ़िया यहाँ पर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा कि ये स्टॉक देखिए एक लेवल को टच करता है, कौन से ग्यारह सौ बारह सौ के करीब के, और फिर ये आ जाता कहाँ पर देखिए नौ सौ, यहाँ पर साढ़े आठ सौ के करीब। एंड फिर से क्या करता है, परफॉर्मेंस अपना इम्प्रूवमेंट करता है और पहुँच जाता है ग्यारह सौ बारह सौ के करीब। फिर डाउन ट्रेंड दिखाना स्टार्ट करता है और देखिए वैसा ही इसने डाउन ट्रेंड कंटिन्यू किया है और अभी ये स्टॉक हमें फिर से ग्यारह सौ बारह सौ के करीब आते हुए नज़र आने वाला है। एंड यही रीज़न था कि आपको मैंने जैसे बताया कि आप इसके अंदर मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं और आपने ज़रूर उठाया भी होगा। और यहाँ पर आप ये भी अंडरस्टैंडिंग कर कर चलना कि अभी भी यहाँ पर affle india तरफ से कोई बड़ी ग्रोथ नहीं है, मीन्स कंपनी में एबिलिटी बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि देखिए कंपनी ने बहुत अच्छे रिजल्ट दिखाए, उसके बावजूद भी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं थी और यहाँ पर पिछले कुछ समय से ग्रोथ भी नहीं है। तो बहुत से बड़े म्यूचुअल फंड्स एंड निवेशक इसको अपने रडार पर रखकर चल रहे हैं, क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल है और बिजनेस इसका यानी सिचुएशन चल रहा है, इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट हुआ है तो भी इस कंपनी ने अपने आप को कहीं पर भी कम परफॉर्म नहीं किया है। ये बात हम सभी जानते हैं और मैं आपको यही चीज़ बताना चाहता हूं कि आप इसके अंदर अभी भी निवेश कर सकते हैं, क्योंकि टॉप टू बॉटम आप यहाँ पर affle india को देखेंगे तो ये स्टॉक आप सभी के लिए तीस प्रतिशत डाउन परफॉर्मेंस पर अभी अवेलेबल है। मीन्स अपॉर्चुनिटी तो बहुत है affle india में, उसका फ़ायदा लेने वाला कोई निवेशक यहाँ पर होगा तो उसे ज़रूर मिलेगा। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कैसी करनी चाहिए, देखिए जब यहाँ पर गिरावट में शेयर मिले तब धीरे-धीरे हमने क्वांटिटी खरीद कर रख लेनी चाहिए। और हम लॉन्ग टर्म का तो निवेश कर रहे हैं, हम सभी को पता है, हमारे माइंड में भी यही बात है, तो क्यों ना यहाँ पर धीरे-धीरे अभी हमें दिखाई दे रहा है शेयर तो उसके अंदर निवेश बढ़ाया जाए और मौका निकल कर जाने के बाद फिर पछताने से कोई फ़ायदा नहीं है।
आप ये भी बात देख लेना आज इसके अंदर क्वांटिटी कितनी ज़बरदस्त उठाई गई है। एक एक बार देखिए दोस्तों 500, 600, हज़ार ऐसे शेयर्स खरीदे जा रहे हैं और कुल मिलाकर 28 फरवरी 2023 को आज ही के दिन यहाँ पर अफिल इंडिया के अंदर करीब तीन लाख पंचेचालीस हज़ार शेयर का ट्रांजैक्शन हुआ है और उसमें से एक लाख अट्ठाचालीस हज़ार शेयर्स यहाँ पर निवेशक ने अपने पोर्टफोलियो में खरीद कर रख लिए है। और कोई बड़ा अनाउंसमेंट वगैरह है क्या, मैं आपको भी बताता हूँ। तो अफिल इंडिया तरफ से ना यहाँ पर कोई कारपोरेट अनाउंसमेंट हुआ है आज, ना दोस्तों यहाँ पर बोर्ड मीटिंग से रिलेटेड कोई अनाउंसमेंट है। ओनली एंड ओनली स्टॉक ने जो परफॉर्मेंस आज प्रेजेंट किया हमारे आगे, ये जो आप देख पा रहे हैं, करीब हम कह सकते हैं कि छः परसेंट की तेज़ी अफिल इंडिया इस शेयर में देखने को मिली है। और आप यहाँ पर ये भी अंडरस्टैंडिंग करना कि ये तेज़ी आगे भी हमें बढ़िया परफॉर्मेंस कर कर दिखाने की एबिलिटी रखती है। कंपनी में अगर यहाँ पर फंडामेंटली दम हो तो वो आपको एनी सिचुएशन रिटर्न कमा कर देने की पूरी यहाँ पर पावर रखती है। और मैं आपको यहाँ पर प्राइस के बारे में सोचने के लिए नहीं कहूँगा, आप बिजनेस को देखिए। ऐसा कौन सा पर्सन है मुझे बताना जिसके पास आज स्मार्टफोन नहीं है, उस तक ऐड नहीं पहुँच रहे हैं। ऐसे कौन से लोग हैं जो यहाँ पर मोबाइल नहीं यूज़ करते होंगे। बहुत से कस्टमर्स है इतने सारे, और लगातार ये बढ़ने वाली चीज़ें हैं, तो इनका तो बिजनेस लगातार इम्प्रूव होगा ही, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो ज़रूर अपने रडार पर आप अफिल इंडिया को रखकर चल सकते हैं। इसके एडवांटेज भी आप जानते हैं और इसके अंदर आज तेज़ी है, उसके पीछे का भी रीज़न मैं आपको बता चुका हूँ कि ये स्टॉक अभी बॉटम लेवल से टॉप तरफ यहाँ पर वी शेप में इंप्रूवमेंट कर कर दिखाने के लिए तैयार है। जैसे इसके चार्ट पैटर्न थे पिछले, वैसे ही फिर से ये स्टॉक अपने जो लेवल से उधर आने के लिए तैयार है। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, आप यहाँ पर ये देख भी सकते हैं। देखिए फिर से कम बैक यहाँ पर ज़रूर आपको दिखाई देगा। Thank you so much.